बेसिक Japanese language जब हम सीखना शुरू करते हैं तो हमें एक और चीज़ जिसका नाम है स्क्रिप्ट, इसके बारे में भी सोचना होता है, सीखना होता है और हमें जैसे हीरागाना, काताकाना, कांजी, इसका भी सामना करना पड़ता है। मैंने पिछले videos में बेसिक Japanese के बारे में काफ़ी कुछ बताया है, तो उसमें जब हमें आ, कुछ रीडिंग करनी होती है Japanese language की तो हमें देखना पड़ता है हीरागाना, काताकाना, कांजी हमें आना चाहिए, तभी तो हम Japanese language को रीड कर पाएंगे। मैंने पिछले videos में आपको ये भी बताया कि अगर आप पहले वॉइस को, साउंड को सीखना शुरू करें, जैसे इंग्लिश में ही आप लिख सकते हैं कु रू मा, तो इसका मतलब होता है कार, गाक्से, सेंसे। ये अगर आप साउंड वॉइस के तौर पे वर्ड्स को पहले सीख पाएँ तो आपके लिए स्क्रिप्ट सीखना भी काफ़ी आसान हो जाता है। ये मैंने पिछले videos में बताया है। तो आज के वीडियो में हम शुरू करते हैं कि Japanese language की स्क्रिप्ट को कैसे सीखा जाए, कैसे तेज़ी से इफेक्टिवली सीखा जाए। Welcome to Nihongomax, मेरा नाम है रवि। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, जो कि मैं कहूँगा कि पूरे वीडियो का सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, कि आपको वॉइस को हीरागाना से मैच करवाना है। सबसे पहले उन वर्ड्स को देखना है, जैसे अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कुरुमा, गाक्से, सेंसे। तो अगर आप अपनी बेसिक टेक्स्ट बुक्स में देखेंगे या मतलब जो हमारी टेक्स्ट बुक्स होती हैं उसमें उस वॉइस से मिलते जुलते, मतलब उसी वॉइस के जो आपने शुरू के इनिशियल चैप्टर्स में इंग्लिश में सीखा है, जिसको रोमा जी बोलते हैं, रोमन लेटर्स में सीखा है, वही वर्ड्स, वही सेंटेंसेस आपको हीरागाना में अब सीखने को मिलेंगे। तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि जो वॉइस हमने सीखी है उसको हम बस टैली ही कर रहे हैं हीरागाना से या काताकाना से, ठीक है। तो आपको अलग से उसको, अब ये वर्ड भी नया है और हीरागाना भी मुझे नहीं आता ठीक से, तो मैं अभी सीखनी, दोनों ही चीज़ें मुझे सीखनी पड़ेंगी, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। वर्ड मुझे पहले से ही आता है, बस मुझे इसको हीरागाना से टैली करवाना है। ये फास्टेस्ट तरीका है हीरागाना काताकाना सीखने का। अगर आप इसको करेंगे, जैसे कि शुरू के चार पांच चैप्टर्स अगर आप वॉइस के साउंड के यूज़ वाले वर्ड्स को सीख पाएँ, जिससे आपको साउंड भी पता चलेगी कि ये ये साउंड्स होती हैं, ऐसा बोला ही नहीं जाता। जैसे कि Japanese language में ल होता ही नहीं है, उसको र मतलब र का वर्ड होता है, साउंड होता है, ल का साउंड होता ही नहीं है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगर आपने पहले सीख ली तो आपको हीरागाना सीखने में या काताकाना सीखने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं पॉइंट नंबर टू। देखिए हीरागाना, जैसे 45 हीरागाना, जैसे इंग्लिश के 26 अल्फ़ाबेट्स होते हैं ए बी सी डी, तो हीरागाना आपको इस तरह से 45 सीखने हैं। उसके बाद काताकाना आता है। तो होता क्या है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो हीरागाना से इतना फेमिलियर हो जाते हैं कि बाद में काताकाना को वो थोड़ा सा इग्नोर कर देते हैं, क्योंकि पहली बात तो वो फॉरेन वर्ड्स के लिए यूज़ होता है, तो फॉरेन वर्ड्स ऑलरेडी हमें इंग्लिश में आते हैं, जैसे अमेरिका, डिज्नीलैंड, ठीक है, तो वो इग्नोर कर देते हैं काताकाना को। वो ये सोचते हैं कि चलो ठीक है ये बाद में हम कर लेंगे, मतलब बैक ऑफ the mind थोड़ा सा काताकाना को इग्नोर करने की टेंडेंसी रहती है। तो इसके लिए मैं इस सेकंड पॉइंट में बोलना चाहता हूँ कि काताकाना इतना मुश्किल नहीं है, हीरागाना से ही मिलता जुलता है, थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत डिफरेंट भी है। तो उसके भी 45 वही लेटर्स हैं, उसके भी 45 वही लेटर्स हैं। काताकाना के भी आप अलग से प्रैक्टिस एक ही दिन में या दो दिन में कर सकते हैं। तो आपको आगे जाके कभी भी काताकाना को रिवाइज करने में या मतलब काताकाना से आपका कोई नंबर लूज़ हो जाए, जैसे JLPT में कोई क्वेश्चन काताकाना की वजह से गलत हो गया, तो ऐसा आपके साथ नहीं होगा। यूजुअली ऐसा होता है, आपको जान के हैरानी होगी कि कुछ स्टूडेंट्स काताकाना की वजह से बेसिक मिस्टेक कर देते हैं, ठीक है। मतलब एडवांस के भी स्टूडेंट्स, जैसे N3 N2 के भी स्टूडेंट्स जो हैं वो काताकाना वो गलत कुछ पढ़ लिया तो उससे मिस्टेक हो गई, जो कि एक बहुत ही पीछे की एक्टिविटी है, एक दो दिन की एक्टिविटी है, ऐसे ही हमने छोड़ी हुई थी, इग्नोर कर दिया था, तो इस वजह से ये गलती हो गई, ठीक है। तो आपका एक बहुमूल्य, बहुत ही वैल्यूएबल नंबर, सॉरी क्वेश्चन गलत हो जाता है, जिससे आपके नंबर कम हो जाते हैं, ठीक है। तो ये दो चीज़ें आप अच्छी तरह से याद रखिए। और फाइनली थर्ड पॉइंट है भाई, रिवीजन ही करिए। रिवीजन ही सब चीज़ों का सॉल्यूशन है, चाहे वो हीरागाना हो, का, कांजी हो, काताकाना हो, एन फाइव एन फोर या आ, बिल्कुल बेसिक Japanese में तो इतना ज़्यादा कांजी की प्रॉब्लम नहीं रहती, क्योंकि 100 या 200 कांजी आप आ, एक हफ्ते या दो हफ्ते में या चलिए एक महीने में याद कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी बराबर अभी इतने पे ही रहिए। अगर आपने ये आ, क्या कहते हैं रिवीजन का फॉर्मूला पहले से ही, पहले दिन से ही सीखना शुरू कर दिया, रिवीजन का मतलब है कि जो आपने चीज़ सीखी है तो इसका ये मतलब नहीं आज मैंने सीख लिया, आज मैंने पढ़ लिया तो अब मेरा हंड्रेड परसेंट हो गया, अब मैं आगे नहीं पढ़ूँ। उस चीज़ को रिवाइज़ करना पाँच पाँच छः छः बार, ये है थर्ड पॉइंट, ठीक है। तो अगर आपने ये फॉलो किया तो आपको एडवांस लेवल्स में भी कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि एडवांस लेवल में कांजी का नंबर बहुत बढ़ जाता है, वोकेबलरी का नंबर बहुत बढ़ जाता है, <clears throat> ठीक है। तो वही तरीका अगर आप लेके चलेंगे, जैसे जब मैं एन टू पढ़ाता हूँ तो उसमें सबसे पहले कांजी की रिवीजन सेंटेंसेस से होती है, ठीक है। हम सारी जो कांजी है जो JLPT में आती है, जैसे वन थाउजेंड से भी ज़्यादा कांजी होती है, तो उसके सेंटेंसेस हम रीड करते हैं, ठीक है। तो एक ही बार में हम उनको जैसे पाँच या छः सेंटेंसेस हमने रीड करे, ठीक है, एक कांजी के, फिर दूसरी कांजी के पाँच या छः सेंटेंसेस रीड करे। तो इस तरह से पहले शुरू शुरू में स्टूडेंट्स को लगता है कि सर हम ये छः महीने में कैसे कंप्लीट करेंगे, एक हज़ार कांजी है। तो उनको मैं हर बार ये पहली बात तो कंप्लीट करके दिखाता हूँ, दूसरी बात उनको बार बार इस क्लास में समझाता हूँ कि देखिए रिवीजन से क्या होगा, आगे जाके आपको पता भी नहीं चलेगा कि वो मैंने हीरागाना की तरह ही पढ़ ली कांजी, इतनी बार मैंने उसको रिवाइज़ किया हुआ है, ठीक है। तो रिवीजन है थर्ड पॉइंट, ठीक है। और फाइनली मैं बताना चाहता हूँ आपको कि ये सब चीज़ें, ये सारी जितनी भी स्ट्रक्चर्ड लैंग्वेज है, किस तरह से हमें सेंटेंसेस से धीरे धीरे कांजी से फेमिलियर होना है, काताकाना हीरागाना कैसे सीखना है, सब कुछ सब कुछ आपको nihongomax डॉट कॉम पर पहली क्लास से बिल्कुल स्मूथली आगे एडवांस में जाते हुए सारा कंटेंट मिल जाएगा। nihongomax डॉट कॉम को आज ही जाकर देखिए, बहुत ही कम प्राइस में, बहुत ही थोड़े से प्राइस में आप इससे सीख के, nihongomax डॉट कॉम से सीख के JLPT को आराम से, बड़े आराम से क्लियर कर सकते हैं। All the best.